दोस्तों, क्या आप Teaching Aptitude के क्वेश्चंस को सॉल्व करने को लेकर के परेशान हैं? क्या आप लोगों को इसका जो वास्ट एरिया वो समझ में नहीं आता है? क्या आप जो है Teaching Aptitude के सभी प्रश्नों को पूरी एक्यूरेसी के साथ और विद कॉन्फिडेंस सॉल्व करना चाहते हैं? अगर आपका उत्तर हाँ में है तो यह वीडियो आपके लिए है। नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, Academy of Teachers में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि Teaching Aptitude के जो MCQs होते हैं, मतलब शिक्षण अभियोग्यता पर, अभिरुचि पर जो आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाते हैं, उनको कैसे हल करें। वैसे इस पर मैंने बहुत सारे वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड करा दिए हैं, परंतु जिन बातों को मैं आप लोगों को बताऊंगा उन बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप जो है उन प्रश्नों को आसानी के साथ हल कर सकते हैं, चाहे आप लोगों को उतना ज़्यादा थियोरी या कॉन्सेप्ट आता हो या ना हो। तो दोस्तों, आप लोगों को जो है Teaching Aptitude के जितने भर प्रश्न होते हैं उनको सॉल्व करते समय मेनली दो बातों का ध्यान रखना होगा। दो बातें वो ये हैं, पहली बात तो ये कि बच्चा जो है कभी भी गलत नहीं हो सकता है, और दूसरी बात ये है कि अगर बच्चा किसी भी तरह से फेल हो रहा है या शोर कर रहा है या पढ़ नहीं पा रहा है तो उसमें बच्चे का दोष नहीं बल्कि सिस्टम का दोष है, आपके पढ़ाने का तरीका गलत है। तो इन दो बातों का ध्यान रख करके आप प्रश्नों को हल करिए। एक ये बेस है, इसे ध्यान दीजिए। और दूसरी बात जो है आपको बता देता हूं कि जितने भर प्रश्न होते हैं उनके दो दृष्टिकोण होते हैं, एक सकारात्मक दृष्टिकोण और एक नकारात्मक दृष्टिकोण। तो जो आपकी सोच जो है, आपकी सोच का परीक्षण इसमें किया जाता है, आपकी सोच सकारात्मक है या नकारात्मक है। तो सबसे पहले हम लोग जो है जितने भर नकारात्मक दृष्टिकोण वाले वाक्य होंगे उन पर चर्चा करते हैं कि वे नकारात्मक वाक्य क्या-क्या हो सकते हैं। पहली बात तो ये है कि जो है जिस भी वाक्य में, जिस भी विकल्प में अगर आप लोगों को ये बता दिया गया हो कि बच्चे को दंड दे करके पढ़ाया जा रहा हो या बच्चों को किसी भी तरह से पनिशमेंट, शारीरिक हो या मानसिक हो, डांटना, डपटना, दबाव बनाना, इन या मनोवैज्ञानिक रूप से दबाव बनाना, किसी भी प्रकार से उन पर जो है जोर डाला जा रहा हो, वो समझ के चलिएगा कि वो विकल्प आपको पूरी तरह से नकारात्मक दृष्टिकोण की तरफ ले जा रहा है, तो उसे आप सीधे सीधे डिस्कार्ड कर सकते हैं, वो नकारात्मक दृष्टिकोण को आप ले सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जहां पर दो लोगों के बीच में तुलना की जा रही हो किसी भी पृष्ठभूमि के आधार पर, जैसे कि बालक बालिका हैं, लिंग के आधार पर इसमें किया जा रहा है। इसके अलावा शहर और गांव के बच्चों में या रिमोट एरियाज के जो बच्चे हैं उनको उनको बेस बना करके, या किसी धर्म को बेस बना करके, या किसी समुदाय को बेस बना करके किसी एक बच्चे को इन्फीरियर या सुपीरियर दिखाया जा रहा हो, या किसी एक संकीर्ण मानसिकता की तरफ आपको ले जा रहा हो विकल्प, तो वो पूरी तरह से नकारात्मक होगा, उसे आपको हटा देना है। अगला जो मेन पॉइंट है ये कि आप लोगों को ध्यान देना होगा, किसी भी प्रकार से आपको सेग्रीगेशन नहीं करना है। सेग्रीगेशन मतलब अलगाव वाली बात नहीं करनी होगी। किसी भी प्रकार से आप ग्रुप बनाने की बात नहीं कर सकते। ग्रुप इस बेसिस पर नहीं बना सकते हैं कि कौन बच्चा कमजोर है और कौन बच्चा अच्छा है। जितने भर परीक्षाएं होंगी वो इस तरह इसके लिए नहीं बनाई जाती हैं कि बच्चों को आप अलग अलग ग्रुप में बांट सकें कि ये ए ग्रेड का बच्चा या बी ग्रेड का बच्चा है। जिस प्रकार से समावेशी शिक्षा की बात की जाती है उसी को बेस बनाकर आप ये समझेंगे कि हर प्रकार के बच्चे को एक ही ग्रुप में आप रखेंगे, बल्कि ग्रुप आप बनाएं तो ऐसे ग्रुप बनाएं जो हेट्रोजीनस हों, तो जो है बच्चे सब एक दूसरे से सीखें। तो इस प्रकार से कुछ किसी में कुछ कमी होगी, किसी में कुछ अच्छाई होगी, तो एक दूसरे से सीखेंगे। तो इस अगर कहीं भी आप लोगों को ये विकल्प मिलता है कि जिसमें ग्रुप बनाने की बात की गई हो या कैटेगराइज करने की बात गई हो, कमजोर और अच्छे बच्चों के बीच कैटेगराइजेशन की बात की गई हो, तो जो है आप उसे बिल्कुल भी डिस्कार्ड कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसा कोई भी आप लोगों को विकल्प मिले जिसमें आपको जो है रटने पर या पूरी तरह से सिलेबस पूरा करने पर जोर दिया जा रहा हो या रटवा देने की बात की जा रही हो, बिना कॉन्सेप्ट को समझे जो है पूरा पूरा फैक्ट भर देने वाले जहां बात की जा रही हो, वो विकल्प जो है आप बिल्कुल डिस्कार्ड कर सकते हैं। और जो बात आप लोगों को ध्यान देनी है, बात जिस प्रकार से हमने आप लोगों को भी बताया था कि एनसीएफ जो है वो करके सीखने की बात करता है, तो एनसीएफ के अनुसार बच्चा कहीं पर भी अगर पैसिव लर्नर हुआ, निष्क्रिय श्रोता के रूप में अगर हो गया, तो वहां पर उस विधि को आप बिल्कुल डिस्कार्ड कर देंगे। इस तरह से वो एक तरह से आपको नकारात्मकता की तरफ ले जा रहा है, जहां पर बच्चा खुद करके ना सीख रहा हो, सिर्फ टीचर का टीचर का ही चल रहा हो। ऐसा जहां कहीं भी आपको कॉन्सेप्ट दिखे आप उसे नकारात्मक विचार के रूप में ले सकते। और सबसे मुख्य बात जो है, जिसमें बच्चे को किसी भी तरह से दोषी ठहराया जा रहा हो, मतलब बच्चे को किसी प्रकार से उसमें कमी निकाली जा रही हो, तो वहां पर आप लोगों को ध्यान देना है कि वो विकल्प नकारात्मक है। जैसे बच्चे कहीं पर शोर कर रहे हैं तो आप ये बिल्कुल भी इस विकल्प को बिल्कुल भी नहीं स्वीकार करेंगे कि बच्चे अनुशासनहीन हैं, बच्चों का पढ़ने में मन नहीं लगता या बच्चे दुष्ट हैं। आप इन सब नकारात्मक शब्दों का उपयोग कभी भी नहीं कर सकते। आपको सिर्फ और सिर्फ ये एक्सेप्ट करना होगा कि जो कमी है सिर्फ आप में है और आपको जो है उसमें इम्प्रूवमेंट करना है। तो इस प्रकार से इन नकारात्मक बिंदुओं को जो है आप डिस्कार्ड कर सकते हैं, हटा सकते हैं। और अब आते हैं सकारात्मक जो बिंदु होते हैं उन पर चर्चा करते हैं, वो क्या-क्या हो सकते हैं, कौन-कौन सी बातें सकारात्मक हो सकती हैं। तो जिस प्रकार से सिर्फ आपको एनसीएफ को लेकर के चलना, कोई अलग से नहीं। एनसीएफ कहता है कि बच्चे जो है एक्टिविटी से सीखें, खुद से करके सीखें।
तो ऐसी कोई भी विकल्प, ऐसी कोई भी विधि अगर दी जा रही हो जिसमें बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा खुद करके सीखने का मौका मिल रहा हो, वो विकल्प सबसे अच्छा होगा, वो सकारात्मक दृष्टिकोण की तरफ आपको ले जाएगा। ऐसी कोई भी विधि दी जा रही हो जिसमें बच्चे एक दूसरे से सहयोग कर रहे हों, समूह में सीख रहे हों, एक दूसरे को कोलैबोरेट कर रहे हों, तो वो विधि जो है आपके लिए सकारात्मक होगी, आप उसे सकारात्मक पक्ष की तरफ ले सकते हैं। ऐसी कोई भी विधि जिसमें बहुभाषिकता की बात की जा रही है, बहुभाषिकता का मतलब डिफरेंट लैंग्वेज, डिफरेंट भाषिक पृष्ठभूमि से आए हुए बच्चों को जिसमें शामिल किया जा रहा हो, जिसमें न केवल सिर्फ हिंदी या इंग्लिश या विद्यालय की एकमात्र भाषा पर बात की जा रही हो, मतलब सभी को शामिल करने की जिसमें बात की जा रही हो, समावेशन की बात की जा रही हो, वहाँ पर जो है उस उस दृष्टिकोण को, उस वाक्य को, विकल्प को आप जो है सकारात्मक दृष्टिकोण से ले सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है दोस्तों, जिसमें सृजनात्मकता की बात की जा रही है। सृजनात्मकता का मतलब ये है कि बच्चे कुछ नया रच सकें, कुछ नया निर्माण कर सक, करने की बात हो रही हो, जिसमें कुछ बच्चे नया, नए नए उपाय, नए नए किसी भी समस्या के नए नए समाधान को, के सॉल्यूशंस को खोज रहे हों, तो वो विकल्प को आप सकारात्मक के रूप में ले सकते हैं। जो भी बच्चा सीख रहा है, अगर उसे आप में जो क्लास में पढ़ा रहे हैं उसे किसी भी तरह से अगर आप उसके वास्तविक जीवन से, रियल लाइफ से जोड़ पा रहे हैं, तो ये विकल्प जो है सबसे अच्छा और सबसे सकारात्मक माना जाएगा। तो सकारात्मक और नकारात्मक दृष्टिकोण को आप लोग को ध्यान देना है, उसके अनुसार विकल्पों का चयन करना है। कुछ शब्दों को लेकर के आपको जो है सतर्क रहना होगा। कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो देखने में तो पॉजिटिव लगते हैं, लेकिन जो है उनका अर्थ निगेटिव होता है। जैसे मान लीजिए कि दो बच्चों के बीच में नंबर पाने की होड़ को लेकर के उन्हें अगर प्रोत्साहित किया जा रहा है तो ये बात गलत है, लेकिन प्रोत्साहित शब्द देखने से लगता है कि जो है ये अच्छी बात होगी, सकारात्मक दृष्टिकोण होगा, लेकिन ये नकारात्मक दृष्टिकोण है। लेकिन अगर जो है उन्हीं के बीच जो है एक ईर्ष्यापूर्ण प्रतिस्पर्धा को हतोत्साहित किया जा रहा है तो ये अच्छी बात है। तो प्रोत्साहित है, हतोत्साहित है, उत्साहवर्धन है, या कोई भी चीज़ है, प्रेरणा है, प्रेरित किया जा रहा है, तो जरूरी नहीं कि हमेशा सकारात्मक पक्ष में हो। उसका आपको कॉन्सेप्ट समझना होगा कि वो मीनिंग क्या दे रहा है। अगर अच्छी बात को प्रोत्साहित किया जा रहा है तो प्रोत्साहन क्या है, प्रोत्साहन इसमें पॉजिटिव है, लेकिन अगर बुरी बात को प्रोत्साहन दिया जा रहा है तो इसका मतलब ये होगा कि वो बात नेगेटिव है। तो इन सभी बिंदुओं को आप लोगों को ख्याल रखना है। आप किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, इवन आप c tet टेट की तैयारी कर रहे हो, तो इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखें और फिर प्रश्नों को हल करें। आपके लिए प्रश्न एकदम आसान हो जाएंगे। और मेरा दावा है कि आप इस वीडियो को अगर देख चुके हैं पूरी तरह से कम्प्लीटली, तो आपसे जो है लगभग ज़्यादा से ज़्यादा जितने प्रश्न हैं आप कर पाएंगे, भले ही आप ज़्यादा प्रैक्टिस ना किए हों तो। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ।